हेलो दोस्तों, JD'S WORLD में आपको स्वागत है। यहाँ आपको हर एक वीडियो में कुछ नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक देखने को मिलेंगे। ये जो वीडियो है वो सिर्फ उनके लिए है जो नए नए computer सीख रहे हैं। और आज की इस वीडियो की जो टॉपिक है वो है कि bina mouse ke kaise आप अपने computer पर कोई सा भी प्रोग्राम को ओपन कर सकते हो, उस पर कुछ डेटा फिल कर सकते हो और उसे सेव भी कर सकते हो अपने फाइल लोकेशन पर, और साथ ही साथ अपने computer को बंद भी कर सकते हो, वो भी bina mouse ke। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के ये शानदार टॉपिक। तो उससे पहले अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन भी, ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए। तो चलिए चलते हैं आज के ये शानदार टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों पहले आपको अपने computer के स्क्रीन को ओपन कर लेना है और keyboard से विन के साथ एस की प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप प्रेस करोगे आपके सामने ऑल प्रोग्राम का एक सर्च बार ओपन हो जाएगा। आप इस पर आप कोई सा भी प्रोग्राम ओपन कर सकते हो। सिंपल से आपको टाइप करके एंटर प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप एंटर प्रेस करोगे आपके सामने आपका जो वर्ड है वो ओपन हो जाएगा। लेकिन उससे पहले आपका जो पॉइंटर है वो न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे डिफ़ॉल्ट ही सिलेक्ट रहेगा और एक बार एंटर प्रेस करते ही आपका जो वर्ड है वो ओपन हो जाएगा। अब इस पर आपको कोई सा भी टेक्स्ट लिख देना है। तो जैसे ही आप अपना टेक्स्ट जो है उसे लिखते होगे तो आपको इसे कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके इसे सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल के साथ बी प्रेस करके आप इसे बोल्ड कर सकते हो, कंट्रोल के साथ आई प्रेस करके इसे इटैलिक कर सकते हो और कंट्रोल के साथ you press करके इसे अंडरलाइन भी दे सकते हो। तो अगर इसे कलर देना चाहते हो तो सिंपल से आपको keyboard से एफ टेन प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप एफ टेन प्रेस करोगे आपके सामने जो टैब मेनू है उस पर कुछ शॉर्टकट की शो करेगा। अब इसके मदद से आप अपना जो टेक्स्ट है उसे कलर दे सकते हो, आप इसे स्टाइल दे सकते हो। तो कलर देने के लिए आपको एच पे जाना है। तो एच पर जाते ही आपको फिर से एफ और सी पे प्रेस कर देना है। जैसे आप एफ और सी प्रेस करोगे आपके सामने कलर का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब एरो की की मदद से कोई सा भी कलर सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको एंटर प्रेस करते ही आपका जो टेक्स्ट है उसका कलर लग जाएगा। तो इसे सेव करने के लिए आपको keyboard से कंट्रोल के साथ एस प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप एस प्रेस करोगे आपके सामने ऐसे ही डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और टैब और एरो की मदद से this PC पर आना है और दो बार एंटर प्रेस कर देना है। तो जैसे आप एंटर प्रेस करोगे आपके सामने सेव का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इसे रीनेम दे देना है। तो रीनेम देने के बाद टैब टैब करके आप जिस फाइल पे इसे सेव करना चाहते हो उस फाइल लोकेशन पर आपको चला जाना है। तो जैसे कि मैं डेस्कटॉप पर सेव करना चाहता हूँ तो टैप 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 करके आपको डेस्कटॉप पर जाना है और एंटर प्रेस कर देना है। तो एंटर प्रेस करने के बाद आपको फिर से टैप टैप करके सेव पर आना है और सेव पर आते ही आपको एंटर प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप एंटर प्रेस करोगे आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सेव हो जाएगा। और ऑल के साथ एफ फोर प्रेस करके इसे क्लोज भी कर दीजिए।
तो ऐसे ही आप अपना जो वर्ड है उसे ओपन कर सकते हो। अगर आप एक्सेल ओपन करना चाहते हो, फिर से आपको keyboard से विन के साथ एस की प्रेस कर देना है। तो जैसे ही प्रेस करोगे आपके सामने फिर से ऑल प्रोग्राम का सर्च बार ओपन हो जाएगा। आपको सिंपल सा एक्सेल टाइप करके एंटर प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप प्रेस करोगे आपके सामने आपका जो एक्सेल है वो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर कोई सा भी डेटा फिल कर देना है। जैसे कि मैं अपना डेटा जो है उसे फिल कर रहा हूँ, वैसे आपको भी अपना जो डेटा है उसे फिल कर लेना है। तो फिल कर लेने के बाद आपको शिफ्ट और एरो की की मदद से इसे सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको F10 press कर देना है। तो जैसे ही आप F10 press करोगे तो आपके सामने जो टैब मेनू है उस पर कुछ शॉर्टकट की शो करेगा और उस शॉर्टकट की की मदद से आप जो टेक्स्ट है उसे भी स्टाइल दे सकते हो। मेरा जो टेक्स्ट है वो लगभग पूरा हो चुका है। अब इसे सेलेक्ट करने के लिए शिफ्ट के साथ एरो की प्रेस करके इसे सेलेक्ट कर लेना चाहिए। तो सेलेक्ट कर लेने के बाद इसे स्टाइल देने के लिए आपको F10 press कर देना है और F10 press करने के बाद आपको H press कर देना है और H press करने के बाद आपको B press कर देना है। तो जैसे ही आप B press करोगे आपका जो बॉर्डर है उसका डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इसे A press करते ही आपका जो डेटा है उसे बॉर्डर लग जाएगा। तो अब इसे कलर देने के लिए फिर से आपको F10 press कर देना है। तो F10 press करने के बाद आपको फिर से एच पे जाना है और एच प्रेस करने के बाद आपको F और C press कर देना है। तो जैसे आप F C press करोगे आपके सामने फिर से कलर का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। आप इसे एरो की मदद से कोई सा भी कलर दे सकते हो और उसके बाद आपको एंटर प्रेस कर देना है। तो एंटर प्रेस करने के बाद आपको फिर से इसे सेव करने के लिए keyboard से कंट्रोल के साथ एस की प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप प्रेस करोगे आपके सामने ये बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इसे टैब और एरो की मदद से this PC पर आना है और फिर से आपको दो बार एंटर प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप एंटर प्रेस करोगे आपके सामने डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इसे रीनेम दे के सेव पर एंटर करते ही आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सेव हो जाएगा और ऑल के साथ F4 press करके आप इसे क्लोज भी कर सकते हो। तो ऐसे आप एक्सेल भी ओपन कर सकते हो, वर्ड भी ओपन कर सकते हो, नोटपैड भी ओपन करना चाहते हो तो फिर से आपको विन के साथ एस की प्रेस कर देना है और सिंपल सा टाइप कर देना है नोटपैड और उसके बाद आपको एंटर प्रेस कर देना है। तो एंटर प्रेस करते ही आपका जो नोटपैड है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर कोई सा भी डेटा लिख सकते हो, जैसे कि मैं लिख रहा हूँ दिस is a notepad. तो आप इसे क्लोज भी कर सकते हो। तो उसके लिए आपको ऑल्ट के साथ F4 press कर देना है। तो एफ प्रेस करने के बाद आप डोंट सेव करके इसे क्लोज भी कर सकते हो। तो ऐसे आप अपने computer पे कोई सा भी प्रोग्राम ओपन कर सकते हो, उस पर कुछ भी डेटा फिल कर सकते हो। तो अगर आप फोटोशॉप ओपन करना चाहते हो तो फिर से आपको विन के साथ एस की प्रेस करना है और सिंपल सा टाइप कर देना है और एंटर प्रेस कर देना है। तो एंटर प्रेस करते ही आपका फोटोशॉप ओपन हो जाएगा।
आप इसे टैप टैप करके क्रिएट न्यू करके आप न्यू पेज भी ले सकते हो और इसे काम भी कर सकते हो। और क्लोज़ करने के लिए ऑल्ट के साथ एफ फोर प्रेस करके अपना जो फोटोशॉप है इसे बंद भी कर सकते हो। तो ऐसे आप अपना पावर पॉइंट भी ओपन कर सकते हो। तो सिंपल से आपको टाइप कर देना है पावर पॉइंट और आपको इंटर प्रेस कर देना है। तो इंटर प्रेस करते ही आपका जो पावर पॉइंट है ओपन हो जाएगा। आप इसे ऑल्ट के साथ एफ फोर प्रेस करके इसे बंद भी कर सकते हो। ऐसे आप फाइल भी ओपन कर सकते हो। तो उसके लिए सिंपल से आपको फाइल टाइप करना है और एंटर प्रेस कर देना है। तो एंटर प्रेस करते ही आपका जो फाइल है वो ओपन हो जाएगा। अगर आप keyboard से भी फाइल ओपन करना चाहते हो तो सिंपल से आपको keyboard में विन प्लस ई प्रेस कर देना है। तो जैसे आप विन प्लस ई प्रेस करोगे आपका जो फाइल है वो ओपन हो जाएगा। तो अब टैब और एरो की मदद से आपका जो फाइल लोकेशन है उस पर चले जाना है और आपको एंटर प्रेस कर देना है। तो जैसे प्रेस करोगे आपका जो जिस लोकेशन पर आप ओपन करना चाहते हो वो ओपन हो जाएगा। अगर आप ऐसे कोई भी वीडियो, कोई भी फ़ोटो हो, कोई भी वीडियो सॉन्ग हो, आप ओपन कर सकते हो। तो सिंपल से आपको उस फाइल पे जाना है, उस वीडियो पर जाना है और आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करते ही आपका जो वीडियो है वो चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर आप इसे बंद करना चाहते हो तो keyboard से आपको ऑल्ट के साथ एफ फोर प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप ऑल्ट के साथ एफ फोर प्रेस करोगे आपका जो वीडियो है वो बंद हो जाएगा। तो ऐसे आप अपने जो फाइल है इस फाइल को भी बंद कर सकते हो। तो दोस्तों ऐसे ही आप अपने computer पे कोई भी प्रोग्राम को ओपन कर सकते हो, उस पर कुछ डेटा फिल कर सकते हो और उसे सेव भी कर सकते हो और उसे बंद भी कर सकते हो। अब अपने computer को बंद करने के लिए keyboard से ऑल्ट के साथ एफ फोर प्रेस कीजिए। तो ऑल्ट के साथ एफ फोर प्रेस करते ही आपके सामने शटडाउन का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसको आप ओके करते ही आपका जो computer है वो शटडाउन हो जाएगा। विन की प्रेस करके भी आप अपने computer को बंद कर सकते हो। तो विन की प्रेस करने के बाद आपको टैप टैप करके पावर ऑप्शन पे आना है। पावर ऑप्शन पे एंटर करने के बाद आपको शटडाउन पे एंटर कर देना है। तो जैसे आप एंटर करोगे आपका जो computer है वो बंद हो जाएगा। ऐसे आप अपने computer को इस्तेमाल कर सकते हो, वो भी bina mouse के। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन भी ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए। तो बने रहिए चैनल के साथ, फिर मिलते हैं एक शानदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।